आपका स्वागत करते हैं एक और नई वीडियो में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला में स्थित Forest Survey of India के ऑफिस में डिप्टी रेंजर, टेक्निकल असिस्टेंट और फील्ड मैन की पोस्ट पर होने वाली भर्तियों की। ये भर्तियां होने वाली है SSC Selection Post 2024 के माध्यम से। जी हाँ, आपको यहाँ पर डायरेक्ट ऑफिस में अप्लाई नहीं करना है, बल्कि आपको अप्लाई करना है एसएससी के माध्यम से। टोटल दो हज़ार उनचास पद भरे जाने वाले हैं SSC Selection Post 2024 के माध्यम से और ये सारे पद भरे जाएंगे भारत सरकार के अंतर्गत आने वाले सरकारी दफ्तरों में और Forest Survey of India में भी यह पद इसी माध्यम से भरे जाने वाले हैं। वीडियो में आगे बात करने से पहले आप अगर Himachal Pradesh public service commission Shimla के माध्यम से रिलीज होने वाली और जो रिलीज हो चुकी क्लास थ्री की पोस्ट के लिए तैयारियां कर रहे हैं तो इसके लिए आप हमारा GovtJobs4you Android app install कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। उस ऐप में आपको क्लास थ्री के लिए पूरा कोर्स मिल जाएगा। और इसके अलावा अगर आप HPPSC, JO accounts और ऑडिटर की तैयारियां कर रहे हैं तो इसके लिए आपको सेपरेट कोर्स मिल जाएगा। इस कोर्स में आपको पेपर वन और पेपर टू का पूरा का पूरा मटेरियल मिलने वाला है और मटेरियल ऐड भी होता रह रहा है रेगुलरली बेसिस पे। इसके अलावा आप हिमाचल पटवारी का कोर्स बाय कर सकते हैं और आप बाय कर सकते हैं हिमाचल प्रदेश विधानसभा में जो भर्तियां होने वाली है, क्लर्क, जे I T, फ्राश, चौकीदार, ड्राइवर, इन सब के लिए आप स्टडी मटेरियल बाय कर सकते हैं। बात करते हैं आज के इस जॉब नोटिफिकेशन की। SSC Selection Post 2024 के माध्यम से 2000 से अधिक पद भरे जाने वाले हैं। और अगर बात करें हिमाचल प्रदेश में स्थित Forest Survey of India में तो यहाँ पर कुल मिला के सात पद भरे जाएंगे। पहली पोस्ट रहने वाली है जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट, इसके तीन पद भरे जाएंगे। अनरिजर्व के लिए दो पोस्ट रहेगी और ओबीसी के लिए एक पोस्ट रहने वाली है। अगर हम बात करें क्वालिफिकेशन की तो इसके लिए आप ग्रेजुएट होने चाहिए। 18 से 28 वर्ष के बीच में आपकी एज होनी चाहिए। पे स्केल लेवल आपको छः दिया जाने वाला है। अगली पोस्ट रहेगी डिप्टी रेंजर की, इसका एक पद भरा जाएगा। एसटी के लिए रिजर्व रहेगी और इसके लिए भी आप ग्रेजुएट होने चाहिए। 18 से 28 वर्ष के बीच में आपकी एज होनी चाहिए। पे स्केल लेवल फोर मिलेगा। फील्ड मैन के तीन पद भरे जाएंगे। एससी के लिए एक पोस्ट रहेगी, एसटी के लिए एक पोस्ट रहेगी और अनरिजर्व के लिए एक पोस्ट रहने वाली है। इसके लिए आप कम से कम बारहवीं पास होने चाहिए। आपकी एज 18 से 28 वर्ष के बीच में होनी चाहिए। पे स्केल लेवल दो आपको यहाँ पर दिया जाने वाला है। अगर आप इन पोस्ट के लिए अपना अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको 26 फरवरी से लेकर 18 मार्च 2024 तक अपना ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। एग्जाम 6 से 8 मई के बीच में होने वाले हैं। एप्लीकेशन फीस की बात करें तो आपको देने होंगे one hundred rupees general, OBC और इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन कैटेगरी वालों के लिए। एस सी, एस टी, दिव्यांग के लिए कोई फीस नहीं रहने वाली है। और यहाँ पर यह कहा गया है कि टोटल दो पोस्ट रहेगी। पहले आपका होगा रिटन टेस्ट, फिर होगा skill test, document verification, medical examination, फिर आपको ज्वाइनिंग दे दी जाएगी जहां पर आपका सिलेक्शन होगा। पेपर दो घंटे का होगा, उसमें आपका यहाँ पर वन फोर्थ नेगेटिव मार्किंग भी होगी। सीबीटी होगा, इसमें आपसे general intelligence, general awareness, quantitative aptitude, English language, चारों सेक्शन 25-25 नंबर के रहेंगे, सॉरी 50 नंबर के रहेंगे और 25-25 क्वेश्चन रहने वाले हैं। तो आप इसके लिए अपना अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने का लिंक, नोटिफिकेशन का लिंक आपको मिल जाएगा हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में।